नमस्कार, आज हम लोग Bihar Board कक्षा आठ अतीत से वर्तमान चैप्टर आठ का प्रश्न उत्तर संपूर्ण करेंगे। पाठ का नाम है जाति व्यवस्था की चुनौती। तो चलिए पहला प्रश्न करते हैं, फूले के द्वारा किस संगठन की स्थापना की गई थी? तो वह था, कौन था? तो ग होगा, सत्य शोधक समाज। ठीक है, दूसरा प्रश्न करेंगे, गैर बराबरी विरोध आंदोलन को केरल में किसके द्वारा प्रारंभ किया गया? तो ये प्रारंभ किया गया था सायरन, सायरन गुरु जी द्वारा। ठीक है, सायरन गुरु। अगला प्रश्न है, पेरियार के द्वारा कौन सा आंदोलन प्रारंभ किया गया? तो पेरियार के द्वारा आत्मसम्मान आंदोलन, ठीक है, आत्मसम्मान आंदोलन प्रारंभ किया गया था। आगे प्रश्न है, आगे प्रश्न करेंगे, हरिजन सेवा संघ, हरिजन सेवा संघ महात्मा गांधी के द्वारा किस वर्ष गठित किया गया था? किस वर्ष गठित किया गया था? तो यह कब किया गया था? तो 1932 में किया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न करेंगे, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के द्वारा किस वर्ष, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के द्वारा किस वर्ष बहिष्कार हितकारी सभा की स्थापना की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी 1924 में। कब की गई थी? तो 1924 में। ठीक है, प्रश्न उत्तर की श्रृंखला को प्रारंभ करते हैं और पहला प्रश्न करेंगे, ज्योतिबा फुले के मुख्य विचार क्या थे? जो ज्योतिबा फुले जाति व्यवस्था को मनुष्य की समानता के खिलाफ मानते थे। उन्हें जाति व्यवस्था को पूरी तरह से नकार दिया। छुआछूत वर्ग के खिलाफ अमानवीय व्यवहार और उनके समान मानव अधिकार से वंचित रखने की स्थिति ने फुले को जाति प्रथा का प्रबल विरोधी बना दिया। असमानता के खिलाफ लोगों को जगाना उनका मूल उद्देश्य था। किनका? जो ज्योतिबा फुले का।
ज्योतिबा फुले का मानना था कि आर्य विदेशी हैं और भारत के मूल निवासी को हराकर वे निम्न मानने लगे हैं। उनके अनुसार यह धरती यहाँ के देश के लोग को यानी कथित निम्न जाति के लोग की है। उनका मानना था कि यह देश किसका है? तो निम्न जातियों का है। ठीक है, ज्योतिबा फुले का। दूसरा प्रश्न करेंगे, वीर सिंहलिंग वीर सिंहलिंगम की योगदान पर चर्चा करना है। तो वीर सिंहलिंगम का पूरा नाम कुंडीकरी वीर सिंहलिंगम था, जो दक्षिण भारत के में उन्होंने प्राचीन असमानता के विरोध में सशक्त आंदोलन चलाया। एक निर्धन परिवार में जन्मे, स्कूली शिक्षा वीर सिंहलिंगम ने तेलुगु भाषा में कई लेख लिखे, जिनके लिए उन्होंने आधुनिक तेलुगु गद्य साहित्य का जनक भी कहा जाता है। ठीक है, दक्षिण भारत में महिलाओं की स्थिति चिंताजनक थी, अतः इसके द्वारा महिला उत्थान के प्रति जागरूकता पैदा की गई और विधवा पुनः विवाह, नारी शिक्षा, ठीक है, नारी शिक्षा, नारी शिक्षा, महिला मुक्ति जैसी सामाजिक बुराइयों के विषय में लोगों के प्रति चेतना और उत्साह जागृत की गई। आंध्र के समाज में सुधारकों की अगली पीढ़ी के लिए प्रेरित का स्रोत बने और उनके द्वारा चलाई गई जातीय आंदोलन एक प्रेरणा का स्रोत बना और इसे लोगों ने स्वीकार भी किया, जिसे दक्षिण भारत में दूसरे महत्वपूर्ण संगठन आंदोलन को आगे बढ़ने में सहायता मिली, जिसका परिणाम बीसवीं सदी में चलने गए आंदोलन में देखा जा सकता है। ठीक है, अब अगला प्रश्न करेंगे। अगला प्रश्न है, नारायण गुरु का, नारायण गुरु का समाज सुधार के क्षेत्र में क्या योगदान था? तो केरल के इझावा निम्न जाति में जन्मे नान आसन, जो बाद में श्री श्री नारायण गुरु के नाम से जाने गए, एक धार्मिक गुरु के रूप में उभरे। उन्होंने अपने लोगों के बीच एकता का आदर्श रखा। उन्होंने प्रेरणा दी कि उनके पंथ में जाति का भेदभाव नहीं होना चाहिए और सभी को एक गुरु में विश्वास रखना चाहिए। उनके द्वारा श्री नारायण धर्म परिपालन योगम की स्थापना 1902 में की गई। इस संगठन के समक्ष दो उद्देश्य थे, एक छुआछूत का विरोध और दूसरा पूजा, विवाह और मृत के अंतिम संस्कार की सरल विधि। इन पंथों की स्थापना चूँकि उन लोगों ने की जो स्वयं निम्न जाति के थे। कौन सी जाति के थे? तो निम्न जाति के थे।
और उनके बीच ही काम करते थे। अतः उन्होंने निम्न जातियों के बीच प्रचलित आदत तौर तरीकों में बदलाव करने का प्रयास किया और उच्च वर्णों के तौर तरीकों को अपनाने का प्रयास किया ताकि निम्न जाति में स्वाभिमान पैदा हो सके। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी के द्वारा छुआछूत निवारण के क्या उपाय किए गए? आंसर लिखेंगे, महात्मा गांधी ने छुआछूत दलितों को हरिजन का नाम दिया। उनका उत्थान गांधी जी के प्रमुख उद्देश्य थे। उनके द्वारा, गांधी जी के द्वारा अनेक रचनात्मक कार्य किए गए। इन प्रयासों में छुआछूत की प्रथा कमजोर पड़ गई और 1932 में गांधी जी ने हरिजन सेवा संघ स्थापित किया, जो कि चिकित्सकों और तत्कालीन संबंधी जानकारी की सुविधा पहुंचा सके। 1933 में उन्होंने हरिजन नामक साप्ताहिक पत्रिका निकाली, जिसमें कई संवेदनशील विषय जैसे हरिजनों का मंदिर में प्रवेश, जलाशयों को हरिजन के लिए उपलब्ध कराना, शिक्षक संस्थाओं में प्रवेश आदि का समर्थन किया। गांधी जी के ने जाति प्रथा में सुधार के प्रयासों के साथ साथ छुआछूत का भी विरोध किया। महिलाओं की स्थिति में सुधार, हिंदू मुस्लिम एकता को भी उन्होंने बढ़ावा दिया और बहुत ही महत्वपूर्ण माना। आगे प्रश्न है, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर अंबेडकर ने जाति प्रथा भेदभाव को दूर करने का किस तरह प्रयास किया? आंसर लिखेंगे, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने 1920 के दशक में एक प्रमुख आंदोलन प्रारंभ किया। क्या किया? 1920 में एक आंदोलन प्रारंभ किया। इस आंदोलन को संगठित रूप देने के लिए 1924 में 1924 में बहिष्कृत हितकारी सभा का गठन किया, जो कि 1927 में क्या किया? 1927 में महादम सत्याग्रह का प्रारंभ किया ताकि छुआछूत के प्रति अपनाई गई भेदभाव की नीति को समाप्त किया जाए। क्या?